आप लोगं को एक भैंकर वाली चीज दिखाती हूँ, ये देखो भाई कितना बड़ा साप है, आज फिर से साप के दर्सन हो गए हैं आप सभी को मेरा प्यार बरा नमस्ते, आप सभी का स्वागत है मेरी यूटूब चैनल पे और इन खुब सरसे पहाड़ में अभी सुबह के साथ बजी का टाइम हो रहा है और मेरी वी एक नई वीडियो की सुरवात हो गई है, अभी मैं जा रही हूँ, गोसाला पाकी भाई आज की मौसम की बात करें तो मौसम कुछ इस तरह का है, बादल लगे वे हैं और नीचे मैं देखो भाई धुआ भी आ रहा है, कापी सारे लोग मेरी को कमेंट करते हैं, गाउं का नाम क्या है, तो मेरे गाउं का नाम है फापंज, जो की उतरा खंड के रुदर पारिस आएगी, इधर सामने, इधर साइड देखें, काले काले बादल लगे वे हैं, कास की बारिस आती, तो और भी ज़्यदा अच्छा होता, क्योंकि ना, खेतु में सारी लगानी के लिए हो गया है, धान, तो सारी लगानी का मतलब होता है, कि जो ये खाली जगह है, जह ठीक सामने के उस गाउं में भी देखें, आग लगा रखी होगे न, तो धुआ आ रखा है, और यहाँ नीचे पे देखें, यहाँ पे भी आड़े फोक रहे हैं, तो धुआ आ रहा है, इस धुआ की वजए से ही चारु तरफ का जो माहौल है, एकदम से धुन्दला सा हुआ रहता है, बाकी देखते ही देखते गाउं में धूब भी निकल चुकी है, लेकिन आज धूब जो है, एकदम लाल सी हो रखी है, तो मैं यहाँ पे रास्ते में जाते जाते आप लोगों को एक भैंकर वाली चीज दिखाती हूँ, जिसे देखके न आप भी डर जाओगे, य देखो भाई, कितना बड़ा साफ है, मुझे तो लगता है, यह वही साफ है, जो मैंने कुछ टाइम पहले आपको वीडियो में बताया था, लेकिन यह अभी मरा हुआ है, पता नहीं किस ने मार दिया है, इसको यह देखो, वही है ना, आप लोग पैचानू वही है या नही इसको, और मैंने जब कल देखा न, तो मुझे बहुत ही जादा डर लगा, मुझे तो एक पल के लिए लगा, कि यह जिन्दा है, पर जब गाउं के दीदी लोगोंने बताया कि मरा हुआ है, तो थोड़ा सा यह देखो भाई, कोई अगर घास के लिए आएगा, तो उसे तो मतलब छल का पठी लग जाएगा, तो सुबह सुबह यहां पर आज फिर से सांप के दरसन हो गए हैं, आज कल गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई है, कि पहाड़ों में सांपों का भी बहुत ज़्यादा डर होता है, इसलिए जब भी इदर उदर जाना होता है, तो एकदम भाई यहां पर हमारी गोबर की मरास को देखो, सुबह ने इस तरह से उदर रखा है, पूरा गोबर फैला के इदर उदर डाल रखा है, बताओ तो सुबह भी जब गौसाला के चौक में आ रहे हैं, तो अब क्या बोल सकते हैं हम, यहां इदर पता नहीं यह ना, यह सुबह गोबर के अंदर जो मंगरे होते हैं, उनको ढूणने के लिए आते हैं वो गोबर की मरास में, और यहां पर भी इस तरह कर रखा है, और यहां पर भी देखो, यहां पर भी वही हाल कर रखे हैं, यहां पर भी मैंने पहले गोबर रखा था ना, तो जहां जहां पर गोबर र मंडवा काफी अच्छा हो रखा है जब मैंने पिछली वीडियो में बताया था तो नीचे वाली साइट खाली खाली लग रहा था ना मुझे लग रहा था कि वहां पे मंडवा है यह नहीं पर आज कल देखे गुडाई करने के बाद सारी तरफ चारु तरफ अच्छा सा हो गया है क्योंकि यह जो है बहुत जल्दी हो जाता है और जो यह दूसरा वाला है ना यह बारिक वाला तो यह अभी छोटा है और हमारे खेत हैं यहां उपर तो वहां भी देखते हैं कैसा रखाया जंगोरा और सुबए-सुबए का टाइम है तो चुणियों का सोर कैसे पीले-पीले पढ़ गए हैं पते तो अब ना फिर से इसमें दुबारा थोड़ा सा गुडाई करनी होगी क्योंकि इसमें बीच-बीच में खर-पतवार भी हो रखा है उपर से बारिस होगी तो खाली-खाली जगह पे रुपाई भी करनी है और इधर साइट तो अच् तो यहां मैं उनके खेत में जारी हो गास के लिए तो यही होता है पाड़ों में अदला बल्ली 60 बाट करके काम करना पड़ता है बाकी भाई इधर भी जंगोरा काफी अच्छा हो रखा है उधर साइड में मुझे जाना है यहां से उपर वैसे तो मुझे दूसरे रास्ते स जाना था पर मैंने सोचा अपने खेतों के रास्ते से हो कर जाते हैं थोड़ा अपने खेतों के हाल चाल भी देख लेते हैं एक ये वाला खेत है हमारा जिसमें काफी आसे जंगोरा हो रखा है और एक है ये उपर वाला तो भाई इसमें भी अच्छा आसा हो रखा है जंगोरा है ना बाकी जैसे ही बरसा सुरू हो ने लगी है ना वैसे ही चारो तरफ हर्यालियों और जाडियां भी सुरू हो गई है त कि पूछो ही मत पर मुझे जाना है यहां उधर वहां जाना है मुझे डुंगसानी से आ रही है रजनेदी तो उसे के साथ जाना है मुझे पर मुझे डर लग रहा है मैं इस जाड़ी में कैसे जाओंगी क्या होगा मुझे इस रास्ते से जाना होगा मुझे यहां ऐस जाड़ तो चोला लगा रखा है यह है यह दिखो लोत आने ये पर यह मासिस ही भी 奶 है इसमें इसमें तेली भी देखो भाइँ इतनी सारी तिल्या है गिर गई यह देखो वै रजनीदीदी आने के बाद घास भी निकाल दिया रजनीदीदी ने रादे रादे सुपरबाद कथावे गास अब हम भी निकालते हैं यहां से घास फटा फट तो भई यहां पर मैंने घास निकाल दिया है और अब जाना पड़ रहा है मुझे ऐसे रास्ते से जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि यहां पर पिछली बार रोड की कटिंग वही थी उस वज़े से सारे पथर और मिट्टी नीचे आ रहे हैं और जैसे इनमें पै उसे अंदर भी बांदिया है आचकी हूँ खेत में यहां पर जंगोरे की गुडाई करी हैं मैं थोड़ा सा क्योंकि ना पहले जब मैंने इस जंगोरे की गुडाई करी थी तो उस टाइम पर यह चोटा था और जंगोरे और खर पत्वार में ना अंतर भी नजर नहीं आ रह तो इसमें ज़्यादा खरपतवार दिख रहा है मिर को तो थोड़ा मैं इसको निकाल देती हूँ फटा फट से फिर चलते हैं घर की और क्योंकि अभी तक नास्ता भी नहीं किया है तो जल्दी जल्दी घर जाना है और एक ये नीचे वाला खेद भी रह गया है कि 11 बच गई है और मैं घर में आके नास्ता भी कर लिया है नास्ता करने के बाद मैंने यहाँ पर करी है एक सूट की कटिंग जिसे मैं अभी सिल रही हूँ और बाहर देखे भई बहुत ही ज़्यादा गर्मी लग रही है धूप हो रही है सामने की पहाड़ियों पे बादल भ हो गया है और अभी मैंने खाना भी बना लिया है खाने में मैंने बनाए है चावल यहाँ पे है साग में आलू की थचवानी जो की मेरी फैवरिट है इस पे साथ में है दई तो खाते हैं फटापट से खाना और करते हैं थोड़ी देर रेष्ट तो भाई अभी हो चुका है साम के साथ बजे का टाइम और अभी हम बैटर के हैं हर तोली अपनी गौसाला में ठंडी ठंडी हवा का आनंद ले रहे हैं साथ मैं दीदी और दीदी जी तो दीदी जी रहती हैं दिल्ली में बहुत जादा गर्मी होती है दिल्ली में नीदी त कर सकते हैं तो भई यहां पर अभी ठंडी हवा का आनन्द ले रहे हैं क्योंकि घर में बहुत ज्यादा गर्मी हो रही है तो वहीं तो अभी आभी हमने यहां पर खुब सारी रील बनाए हैं दीदी लोग के साथ सभी लोग के साथ तो जरूर इस्टाग्राम पर देखना इनका डांस तो भाई आज की इस वीडियो को भी इतना ही रखते हैं उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में बाई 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 आज देखो भाई गौसाला से इतने सारे सभी लोग जा रहे हैं तो इतने सारे हैं हर्तोली से घर जाने वाले हालांकि यह सब साथ साथ नहीं जाते हैं हमेशा पर अभी कुछ लोग आए भी नहीं हैं बागी दोस्तों अभी देखो अंदेरा अंदेरा भी होने लगा है और यह देखो भाई कुछ आगे से जा रहे हैं और कुछ यह पीसे से तो हम भी चलते हैं अभी घर तो ठीक है भाई भाई मिलते ह आपको कल वाली वीडियो में